हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है विंडो 11 में स्टैटिक्स ip address कैसे सेट करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। विंडो 11 के अंदर स्टैटिक्स ip address आप बहुत सारे तरीके से सेट कर सकते हैं। चलिए मैं एक एक करके आपको बताता हूँ। पहला तरीका मैं आपको कंट्रोल पैनल के थ्रू आपको बताता हूँ। इसके लिए आपको क्या करना है, कंट्रोल पैनल ओपन कर लेना है। कंट्रोल पैनल ओपन करने के लिए आपको क्या करना है, या तो आप यहाँ पे क्लिक करके ओपन कर लीजिएगा, या नहीं तो आपको क्या करना है, सर्च बार पे जाना है। सर्च बार पे जाने के बाद यहाँ पे आपको कंट्रोल पैनल टाइप कर देना है। टाइप करते हैं यहाँ पे आपको कंट्रोल पैनल दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में इस तरह से नहीं दिखता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करके आपको लार्ज आइकन सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपके केस में भी इस तरह से दिखना शुरू हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे नेटवर्क एंड शेयरिंग सेंटर दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे लेफ्ट साइड में चेंज एडाप्टर सेटिंग दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे जिस भी एडाप्टर के अंदर आप स्टैटिक्स ip address सेट करना चाहते हैं उस एडाप्टर के ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको प्रॉपर्टी पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे एक ऑप्शन दिख जाएगा internet protocol version 4 TCP IP V four, इसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको प्रॉपर्टी पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, इसको यहाँ से सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद ये यहाँ पे अनहाइड हो जाएगा। अनहाइड होने के बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, उस आईपी को डाल देना है जो भी आप स्टैटिक्स आईपी में सेट करना चाहते हैं। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको करके दिखाता हूँ। यहाँ पे मैं अपने केस में स्टैटिक्स आईपी डाल रहा हूँ, तो मेरे केस में ये सीरीज है, आपके केस में कुछ और भी हो सकता है, तो वहाँ पे आप चेक कर लीजिएगा आपका राउटर किस सीरीज में है, तो आपको पता कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे आपको सेट कर देना है। इस तरह से आप सेट कर दीजिएगा स्टैटिक्स आईपी, जो भी आप डिटेल डालना चाहते हैं यहाँ पे आप डाल दीजिएगा। इसके बाद यदि आप DNS सेट करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप DNS सेट कर सकते हैं, आप अपने हिसाब से यहाँ पे DNS सेट कर सकते हैं। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देना है। ओके पे क्लिक करते हैं ये स्टैटिक्स आईपी सेट हो जाएगा। तो इस तरह से स्टैटिक्स आईपी सेट करते हैं। तो पहला तरीका ये हो गया। यदि आपको चेक करना है तो यहाँ से क्लिक करके आप प्रॉपर्टी पे जाके दोबारा चेक कर सकते हैं, यहाँ पे आपको दिख जाएगा अभी ये स्टैटिक्स आईपी सेव हो चुका है। तो पहला तरीका से इस तरह से आप सेट कर सकते हैं। इसके बाद चलिए मैं इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देता हूँ, इसको भी यहाँ से क्लोज कर देता हूँ। दूसरा तरीका के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे नेटवर्क एडेप्टर दिख रहा है, इसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा नेटवर्क एंड इंटरनेट सेटिंग, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा इंटरनेट का, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपके केस में यदि स्टैटिक्स आईपी सेट नहीं होगा तो यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा, यहाँ पे डीएचसीपी अभी हमने सेट कर दिया इसलिए यहाँ पे मैनुअल लिखा आ गया। यदि आपके केस में नहीं सेट होगा तो यहाँ पे डीएचसीपी लिखा हुआ आ जाएगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे एडिट पे क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे Static IP डाल देना है। जो भी आप डिटेल भरना चाहते हैं यहाँ पे आप यहाँ पे डिटेल भर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको सेव पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं यहाँ पे Static IP सेव हो जाएगा। तो इस तरीके से दूसरे तरीके से आप Static IP सेट कर सकते हैं। तो दूसरा तरीका ये हो गया। तीसरा तरीका के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे बैक पे जाना है। बैक पे आने के बाद यहाँ पे आपको एडवांस नेटवर्क सेटिंग दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे मोर नेटवर्क एडेप्टर ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। बाकी जो यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन बताया था वहां से आप सेम तरीके से यहाँ से भी आप सेट कर सकते हैं। तो ये तीसरा तरीका हो गया। तीनों तरीके में से किसी एक तरीके से आप Static IP सेट कर लीजिएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.